मूंग दाल के पनीर पकोडे यानि मंगोडे बनाने के लिए एक कप धुली हुई मूंग दाल को तीन घंटे गरम पानी में भिगो कर रखे और थोड़ा सा पानी डाल कर मिक्सी में पीस ले उसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी, स्वादा नुसार नमक, आधा छोटा चम्मच चाट मसाला, आधा छोटा चम्मच अजवाईन, एक चोथाई चम्मच काली मिर्च, एक चोथाई चम्मच हिंग, तीन बारीक कटी हरी मिर्च और धनिया डाल कर अच्छे से मिक्स करे और ए फ्राइ करे। गोल्डन ब्राउन होने पर इसे बाहर निकाल ले। वैसे ही ब्रेड के पकोडे फ्राइ करे। चटपटे मूंग दाल के पनीर पकोडे तयार है। और वीडियो अगर पसंद आया हो तो विदर्ब बाइट को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।